इस वीडियो के अंदर जो हम वीबी.net की लूपिंग कंस्ट्रॉक्ट के बारे में डिस्कस करेंगे के सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं के वाट इस लूपिंग क्या है। लूपिंग क्या है। लूपिंग कंस्ट्रॉक्ट क्यों यूज के जाता है। लूपिंग को बार बार एक्जीच्यूट करने के कंस्ट्रॉक क्टॉल को लूपिंग करना। cycle लगवाना उसके चकर लगवाना उसके इसको loop कहते है C++ के अंदर बहुत ही simple सी loop है तीन while, do, while and for जबके vb.net के अंदर इसके अंदर flexibilities है types उतनी ही है लेकिन उसके अंदर जो syntaxes है tools के वो थोड़े से ज्यादा introduce करवाए गए है basically इसकी दो ही types होती है counter loop और साथ में होती है sentinel control loop sentinel control loop जो होती है इसका मतलब होता है कि special value के उपर loop खतम करवाई जाए जबके counter जो होता है उसमें होता है कि आपने counting करनी है मिसाल के तोर पर one से लेकर eighteen तक one से लेकर hundred तक one से लेकर thousand तक एक के increment से दो के increment से तीन के increment से ऐसी type की loop को कहते है counter और मिसाल के तोर पर मैं कहता हूँ जी उस वकत तक loop चलती रहे जब तक user minus one ना इंटर कर दे या user जो है नो ना इंटर कर दे उसको कहते है essential या sentinel value special value ठीक है जी आईए ज़रा इनको discuss करते तो जो sentinel loops है वो कुछ यह है यहां तक जिसमें while and while आती है do while loop आती है do until loop आती है do loop while है do loop until है फिर यह सारी कि सारी जो है यह कौन सी है यह sentinel loops है इसको sentinel loops को जो है वो क्या कहते है sentinel loops के अंदर फर्दर दो टाइपस है pre sentinel loops और post sentinel loops ऐसी loop जो काम start करने से पहले condition को check करें उसको कहते है pre sentinel loops जिसमें आती है do while और do until और while and while और जबके post में होता है कि जब loop body एक दफ़ा execute हो जाए और condition उसके बाद चेक की जाए यानि condition second preference पे चेक की जाए उसको कहते है do loop while और do loop until जबके for next loop जो होती है वो counting के लिए ज़्याद तर use की जाती है आईए जराएंड के syntaxes और examples के साथ समझने की कोशिश करते हैं क्या जराएंड करते हैं